उत्तर प्रदेश से संबंधित ये इम्पोर्टेंट प्रश्न जो पिछली जो भी परीक्षाएँ हुई हैं उनमें आए हुए हैं, ये उत्तर प्रदेश पुलिस तथा राजस्व लेखपाल के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ये आप ध्यान दीजिएगा। जैसे पहला है प्रश्न, निम्न में से प्रदेश का कौन सा जनपद उत्तराखंड, हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? सहारनपुर। क्षेत्रफल के घटते क्रम में सही विकल्प का चयन कीजिए। राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। ये आप देखिएगा, ये जो भी प्रश्न है ये आपकी पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं, वो आपका नीचे दिया हुआ है। लखनऊ की सीमा किसे स्पर्श नहीं करती है? बलिया को। बलिया को आप लखनऊ की सीमा जो है स्पर्श नहीं करती है। पश्चिम में कौन सी नदी काफ़ी हद तक उत्तर प्रदेश की सीमा बनाती है? यमुना नदी। यमुना नदी आपका जो यमुना नदी आपके उत्तर प्रदेश की सीमा बनाती है। उत्तर प्रदेश में भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? ककरीली पथरीली। ककरीली पथरीली मृदा जो है आपका भाबर क्षेत्र में पाई जाती है। उत्तर प्रदेश में किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? मथुरा में। मथुरा में आपका सबसे कम वर्षा होती है। निम्न जिलों का उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम है। सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, अम्बेडकर नगर, संत रविदास नगर। यह आपका उत्तर से दक्षिण का सही अनुक्रम है। यह आपका देखिए पीसीएस मुख्य परीक्षा में आया था 2010 में। आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्न नगरों का भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से सही घटता क्रम है। बनारस, गौतम बुद्ध नगर, बागपत और भदोही। प्रदेश में किस जिले में सबसे अधिक वर्षा होती है? गोरखपुर में। और सबसे कम कहाँ होती है? मथुरा में। दसवां देखिए, निम्न में से कौन क्षेत्रफल के बढ़ते क्रम की दृष्टि से सही है? गौतम बुद्ध नगर, बाराबंकी, मिर्जापुर, सोनभद्र। यह आपका जो है बढ़ते हुए क्रम है। सोनभद्र जिले को स्पर्श करती हैं चार राज्यों की सीमाएं। बारहवां देखिए, उत्तर प्रदेश का कौन क्षेत्र खाद्य कल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? बुंदेलखंड। आगे देखिए तेरहवां नंबर, निम्न में से किसे उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती है? पंजाब राज्य की। पंजाब राज्य की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा का क्षेत्र कौन सा है? तराई क्षेत्र। तराई क्षेत्र में आपका सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। निम्न में से सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा? लखीमपुर। और क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के राज्यों में स्थान कौन सा है? चतुर्थ स्थान है। आगे देखिए, निम्न में से किस जिले को अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करती है? बस्ती को। बस्ती की अंतर्राष्ट्रीय सीमा आपकी नहीं लगती है। निम्न जिलों में क्षेत्रफल में सबसे छोटा क्या है? बनारस। और उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल कितना परसेंट है? सेवन पॉइंट थ्री परसेंट है। और निम्न में से किस देश की सीमाएं प्रदेश से मिलती हैं? नेपाल की। निम्न में से किसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के बत्तीसवें और उत्तर प्रदेश के आठवें जिले के रूप में शामिल किया गया है? शामली जिला को। यह आपका जो है बत्तीसवां और उत्तर प्रदेश का आठवां जिला है। उत्तर प्रदेश की सीमा भारत के कितने राज्यों से मिलती है? नौ राज्यों से। नौ राज्यों से ध्यान करिएगा, ये उत्तर प्रदेश की सीमा आपकी लगती है। निम्न में से किस जिले की सीमा नेपाल से लगती है? महाराजगंज से। और निम्न में से किस किस क्षेत्र निम्न में से कौन जिला बुंदेलखंड क्षेत्र का है? महोबा। महोबा आपका बुंदेलखंड में लगता है। आगे देखिए, पहला आपका है, उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू की गई थी? 18 जून 2001 से। निम्न में से किस फसल का उत्तर प्रदेश भारत में सर्वाधिक उत्पादन करता है? गेहूं। भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? पंतनगर में। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल कौन सी है? गेहूं। और लाल मिट्टी पाई जाती है मिर्जापुर और झांसी में। उत्तर प्रदेश में सस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? नौ। निम्न में से कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? धान, मक्का और गेहूं। उत्तर प्रदेश में प्रथम दुग्ध सहकारी समिति की स्थापना कहाँ हुई थी? ये आपका लखनऊ में हुई थी। उत्तर प्रदेश में विक्रय अधिशेष अधिकतम है कहाँ पे? ये आपका गेहूं का होता है। उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्न फसलों में से किसकी अवधि न्यूनतम होती है? मूंग की। मूंग की आपकी अवधि जो है वो न्यूनतम, वो बहुत जल्दी ही पक जाता है। उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादन है किसमें? गेहूं, गन्ना और आलू में। ये इसमें ये सबसे ज़्यादा आपका उत्तर प्रदेश में उगता है। आगे देखिए आपका है उत्तर प्रदेश में उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है किसमें? गेहूं और गन्ना में। महोबा में आपका पान उत्पादन होता है। उत्तर प्रदेश निम्न का उत्पादन सबसे बड़ा नहीं है, फूल। फूल उत्तर प्रदेश में नहीं उगाया जाता सबसे ज़्यादा। और प्रदेश में अनालिका अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिला कौन सा है? इटावा। उत्तर प्रदेश में प्रथम दुग्ध समिति की स्थापना कहाँ हुई थी? लखनऊ में। पश्चिमी क्षेत्र जो होता है वो वायु मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है। और चावल से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है चावल का। चावल आपका जो है ज़्यादा पश्चिम बंगाल में उगाया जाता है। नेक्स्ट देखिए उन्नीस नंबर पूछ रहा है कि देश में सबसे बड़ा उत्पादक है उत्तर प्रदेश किन चीज़ों? गन्ना और आलू का। आगे देखिए बीस नंबर, बीस नंबर में है उत्तर प्रदेश किस फसल के उत्पादन में प्रथम स्थान नहीं है? चावल में। और उत्तर प्रदेश में कितने सस्य जलवायु क्षेत्र विभाजित किए गए हैं? नौ। नौ है। प्रदेश में कुल कितने पारिस्थितिकी क्षेत्र बांटा गया है? बीस। बीस पारिस्थितिकी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश को बांटा गया है। आगे देखिए उत्तर प्रदेश में अग्रणी उत्पादक है दूध का। उत्तर प्रदेश का सबसे नगदी गन्ना होता है। उत्तर प्रदेश का प्रमुख वाणिज्यिक फसल क्या है? गन्ना। और निम्न में से किस दलहन फसल का क्षेत्र उत्तर प्रदेश सर्वाधिक है? चना का। गेहूं के अधिकतम उत्पादन वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक कहाँ है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश में सीमांत किसान किसे कहा जाता है? जिनके पास एक हेक्टेयर से कम जमीन होती है। और उस जनपद को चिन्हित कीजिए जिस जिनमें जानवरों के लिए पाली क्लिनिक नहीं है, ये आपका झांसी में नहीं है। उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई कब की जाती है? ये देखिए आपका जून जुलाई के दौरान होती है। भारत में उत्तर प्रदेश जिस पैदावार का सबसे बड़ा उत्पादक है उसको खाद्यान्न फसल बोलते हैं। आंवला आपका प्रतापगढ़ में उगता है सबसे ज़्यादा। और उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लाई गई थी? उन्नीस सौ बानवे में। उत्तर प्रदेश निम्न में से किस फसलों का देश में सबसे बड़ा उत्पादक है? यह आपका आलू और गन्ना होगा।
राज्य में संतरे की सर्वाधिक पैदावार कहाँ होती है? यह आपका सहारनपुर में होता है। और प्रदेश के तराई क्षेत्र विशेषकर सिद्धार्थनगर में उगाए जाने वाले सुगंधित चावल की किस्म क्या है? काला नमक। काला नमक आपका सुगंधित चावल होता है। आगे देखिए, निम्न में से किस नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक के रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है? गंगा नदी को। और उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? शारदा नहर। निम्न में से कौन उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजनाओं परियोजना है? ये देखिए आपका पेयजल परियोजना है गोकुल बैराज परियोजना। केंद्र द्वारा किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है? गंगा नदी को। गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है केंद्र द्वारा। हथनी कुंड परियोजना किस नदी पर स्थित है? यमुना नदी पर स्थित है। और माता टीला परियोजना कहाँ है? बेतवा नदी पर। आगे देखिए, निम्न को सुमेलित नहीं है। जैसे रानी लक्ष्मीबाई बेतवा नदी पर है, रिहंद बाँध रिहंद नदी पर, माता टीला बेतवा नदी पर है, राजघाट बाँध आपका यमुना नदी पर नहीं है, ये आपका सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? जैसे बिठूर गंगा, गोरखपुर राप्ती नदी के, जौनपुर आपका है गोमती नदी किनारे, और कौशाम्बी यमुना नदी। जौनपुर आपका जो है ये आपका सुमेलित नहीं है। राजघाट बाँध एवं नहर परियोजना उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार के बराबर बराबर सहयोग वाली संयुक्त परियोजना है जो बनाई गई है बेतवा नदी पर। निम्न में से कौन सा बाँध बेतवा नदी पर नहीं है? ये आपका राजघाट है। फुलहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में आपका फुलहर झील स्थित है। परीक्षा बाँध किस नदी पर अवस्थित है? बेतवा नदी पर। 110 मीटर ऊँचा बिहार जल प्रपात प्रदेश की किस नदी पर है? टोंस नदी पर। उत्तर प्रदेश में सबसे ऊँचा बाँध कौन सा है? रामगंगा बाँध। निम्न में से किस नदी का तटवर्ती क्षेत्र अवनालिका क्षरण के लिए प्रसिद्ध है? चंबल नदी का। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा नदी ब्रह्मघाट नामक स्थान पर करनाली नदी से मिलती है और घाघरा नदी बन जाती है? ये आपका उत्तर प्रदेश पुलिस में आया था 2018 में। ये आपका मिलती है शारदा नदी में। निम्न में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? राप्ती नदी के। निम्न में से कौन नदी उत्तर प्रदेश उत्तर दिशा में नहीं बहती है? गंडक। सूची एक को सूची दो से मिलान करिए। चित्रकूट आपका जाएगा मंदाकिनी, जौनपुर आपका जाएगा गोमती नदी के, मथुरा आपकी जाएगी यमुना, अयोध्या आपका जाएगा सरयू नदी पर। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है? उत्तर प्रदेश में। निम्न में से कौन सबसे लंबी नहर है? शारदा नहर सबसे लंबा आपका है। कूट एक को कूट दो से मिलान करिए, माफ करिएगा।
कूट एक को कूट दो से मिलान करिए। जैसे आपका रुद्र प्रयाग कहाँ पे है? अलकनंदा मंदाकिनी। नंद प्रयाग कहाँ पर है? अलकनंदा नंदाकिनी। और कर्ण प्रयाग कहाँ पे है? अलकनंदा पिंडारी। और आपका देव प्रयाग कहाँ पे है? भागीरथी और अलकनंदा। ये यहाँ पर आपका है। निम्न नगरों में से कौन गंगा के दाहिने किनारे पर नहीं है? बनारस। उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश राज्यों की संयुक्त राजघाट नदी परियोजना स्थापित की गई है बेतवा नदी पर। उत्तर प्रदेश में सिंचाई के प्रमुख साधन है। ये आपका है, सबसे पहले आपका नलकूप होगा, फिर नहर, फिर आपका तालाब और कुएँ, फिर अन्य साधन। उत्तर प्रदेश की निम्न नदियों में से किसे उद्गम हिमालय से नहीं हुआ है? गोमती नदी का और तीसरा आपका है बेतवा नदी का। गोविंद बल्लभ पंत सागर स्थित है सोनभद्र में। अर्जुन बाँध नहर से लाभान्वित कौन से जिला सबसे ज़्यादा लाभ प्राप्त करते हैं? हमीरपुर। और रानी लक्ष्मीबाई बाँध स्थित है बेतवा नदी पर। गोविंद बल्लभ पंत सागर जलाशय कहाँ पर स्थित है? ये आपका उत्तर प्रदेश में स्थित है। और उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत नलकूप है। निम्न में से नलकूपों द्वारा सिंचाई भूमि क्षेत्र सबसे अधिक कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। निम्न में से कौन नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है? कल्याणी। ये आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्न आपके इतने हो गए। आगे की श्रृंखला में आपको और आगे दिया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।